नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका हिंदी क्लास में स्वागत है। आज का हमारा विषय है अपठित काव्यांश। काव्यांश काव्य का एक अंश, कविता का एक अंश। तो सबसे पहले तो हम ये जानने का प्रयास करें कि अपठित काव्यांश क्यों पढ़ाया जाता है, इसका उद्देश्य क्या है, या अपठित काव्यांश किसे कहते हैं। काव्य विद्यार्थियों में भाव ग्रहण की क्षमता को विकसित करता है और विद्यार्थियों में समझ बढ़ाने, विषय की समझ बढ़ाने, तार्किक चिंतन की क्षमता बढ़ाने के लिए अपठित काव्यांश को हल करने का करवाया जाता है। ऐसी कविताएँ अथवा काव्यांश विद्यार्थ जो विद्यार्थियों ने पहले नहीं पढ़ा हो या जो उनकी पाठ्य पुस्तक में नहीं हो, अपठित काव्यांश कहलाता है। जैसा कि हमने अपठित गद्यांश पढ़ा था, वैसे ही अपठित काव्यांश भी होता है। गद्यांश गद्य का एक अंश होता है और काव्यांश कविता का एक अंश होता है। तो जो काव्यांश पहले न पढ़ा गया हो उसे अपठित काव्यांश कहते हैं। अपठित काव्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर उसी में से ढूंढकर लिखने के लिए कहा जा सकता है। अर्थात कि आपके सामने कविता की चंद पंक्तियाँ होती हैं, आपको उन्हें पढ़ना है, उनका भाव समझना है और फिर उनसे संबंधित दिए गए प्रश्नों के उत्तर आपने छांटने हैं। जैसा आपने अपठित गद्यांश में किया था कि पहले अपठित गद्यांश को अच्छे से पढ़ा, फिर उसके प्रश्नों के उत्तर दिए। प्रश्न बहुविकल्पिक भी हो सकते हैं और उसी में से छांटकर भाव ग्रहण से संबंधित भी हो सकते हैं। काव्यांश को पढ़कर प्रश्न के दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प को चुनने कर लिखने के लिए कहा जा सकता है। तो अपठित काव्यांश में प्रश्नों के उत्तर देने से पहले निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले अपठित काव्यांश को दो तीन बार ध्यान से पढ़ें, काव्यांश के भाव को अच्छी तरह समझ लें, प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में, सरल भाषा में तथा छोटे वाक्यों में दें। यदि प्रश्नों के लिए विकल्प दिए हों तो विकल्पों को ध्यान से पढ़ें, उनके अर्थ समझें और फिर सही उत्तर चुनें। यदि काव्यांश का शीर्षक लिखने को कहा जाए तो शीर्षक भी लिखें, किंतु शीर्षक काव्यांश के मूल भाव तथा उसके उद्देश्य को प्रकट करने वाला होना चाहिए।
अभी हम एक उदाहरण द्वारा इसे समझने का प्रयास करते हैं। ये कविता की कुछ पंक्तियाँ आपके सामने हैं, आप इन्हें ध्यान से समझ पढ़िए और इनका अर्थ समझने का प्रयत्न करें और उसके बाद इससे संबंधित दिए गए प्रश्नों को चिन्हित करें। करना है जो काम उसी में चित्त लगा दो, अपने पर विश्वास रखो संदेह भगा दो। करना है जो काम उसी में चित्त लगा दो, अपने पर विश्वास रखो संदेह भगा दो। आलस ही है करा रहा ये सभी बहाने, जो करना हो करो अभी कल क्या हो जाने। आलस ही है करा रहा ये सभी बहाने, जो करना हो करो अभी कल क्या हो जाने। ऐसा सुसमय भला और कब तुम पाओगे, खोकर पीछे इसे सदा ही पछताओगे। तो इसमें वह काम नहीं क्यों तुम कर जाओ, सुखी रहे संसार तथा तुम भी सुख पाओ। तो इसमें वह काम नहीं क्यों तुम कर जाओ, सुखी रहे संसार तथा तुम भी सुख पाओ। इस काव्यांश से संबंधित पहला प्रश्न है, कवि किस में मन लगाने के लिए कह रहे हैं? इसका उत्तर जैसा कि आप देख रहे हैं काव्यांश में हमने इसको रेखांकित किया है, करना है जो काम उसी में चित्त लगा दो। तो इस प्रश्न का उत्तर है, कवि हमें उस काम में मन लगाने के लिए कह रहे हैं जो काम हमें करना चाहिए। दूसरा प्रश्न है, काव्यांश में किस पर विश्वास रखने तथा किसे भगाने के लिए कहा गया है? आप रेखांकित पंक्ति को देखिए, अपने पर विश्वास रखो और संदेह भगा दो। तो उत्तर है, काव्यांश में अपने आप पर विश्वास रखने के लिए तथा संदेह को भगाने के लिए कहा गया है। अगला प्रश्न है, हमसे बहाने कौन करवा रहा है? बच्चों, आप भी कई बार किन्हीं परिस्थितियों वश जब अपना काम नहीं कर पाते हैं या किसी भी कारणवश आप अपने कार्य को करने में असमर्थ होते हैं तो आप भी विभिन्न तरीके के बहाने लगाते हैं। तो ये बहाने हमसे कौन करवा रहा है? तो इस प्रश्न का उत्तर पाने के लिए आप रेखांकित पंक्ति को देखिए। आलस ही है करा रहा ये सभी बहाने। हमारे अंदर का आलस ही है जो हम सबसे बहाने करवाता है। हम आलस्य के वशीभूत होकर अपने कार्यों को टालते जाते हैं, टालते जाते हैं और जब अंतिम सीमा रेखा आती है या समय पूरा होने तक हम अपने कार्य को पूर्ण नहीं कर पाते हैं।
और फिर हम तरह तरह के बहाने लगाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। मनुष्य किसे खोकर हमेशा पछताता है? मनुष्य सुसमय अर्थात अच्छे अवसर को खोकर हमेशा पछताता है। ये पंक्तियाँ देखिए तो रेखांकित की गई हैं। ऐसा सुसमय भला कब तुम पाओगे, खोकर पीछे इसे सदा ही पछताओगे। इसे यानी किसे? सुसमय, अच्छा समय, अच्छे अवसर को खोकर हमेशा ही पछताना पड़ता है। इसलिए आलस्य को त्याग कर अवसर का लाभ उठाएं और नियत समय पर अपने कार्य संपन्न करें। अगला प्रश्न है, कवि हमें कैसा काम करने की शिक्षा दे रहे हैं? कवि हमें कैसा काम करने की शिक्षा दे रहे हैं? इस काव्यांश की अंतिम पंक्ति देखिए, सुखी रहे संसार तथा तुम भी सुख पाओ। कि तुम ऐसा काम करो जिससे संसार भी सुखी रहे और हम भी सुख पाएं। एक और कविता मैंने आपके लिए इस पीपीटी में संकलित की है, बरगद। मैंने देखा एक बड़ा बरगद का पेड़ खड़ा है, उसके नीचे कुछ छोटे छोटे पौधे बड़े सुशील विनम्र देखकर मुझको यूं बोले, हम भी कितने खुशकिस्मत हैं जो खतरों को नहीं सामना करते। आसमान से पानी बरसे, आग बरसे, आंधी गरजे, हमको कोई फिक्र नहीं। एक बड़े वृद्ध छत्र छाया के नीचे हम अपने दिन बिता रहे हैं, बड़े सुखी हैं। बच्चों, इस कविता के भाव को समझने का प्रयास करें। एक बार पुनः मैं इस काव्यांश को पढ़ती हूँ। मैंने देखा एक बड़ा बरगद का पेड़ खड़ा है, उसके नीचे कुछ छोटे छोटे पौधे बड़े सुशील विनम्र देखकर मुझको यूं बोले, हम भी कितने खुशकिस्मत हैं जो खतरों को नहीं सामना करते। आसमान से पानी बरसे, आग बरसे, आंधी गरजे, हमको कोई फिक्र नहीं। एक बड़े की बरद छत्र छाया के नीचे हम अपने दिन बिता रहे, बड़े सुखी हैं। कविता पर आधारित प्रश्नों को ध्यान से देखिए। इस कविता में बरगद किसका प्रतीक है? नंबर एक, रक्षक का। नंबर दो, अभिभावक का। नंबर तीन, दयालु व्यक्ति का। और नंबर चार, हित चिंतक का। तो इसका सही उत्तर है अभिभावक का। अगला प्रश्न है, इनमें कौन सा शब्द विशेषण नहीं है?
इनमें कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? ध्यान से देखिए। छोटे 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 पौधों की बात की जा रही है तो पौधों की विशेषता हो गई छोटे छोटे तो छोटे छोटे शब्द विशेषण है। छत्र छाया यानी उनके वरद हस्त के नीचे। विनम्र यानी विनयशील, ये भी विशेषण है। सुशील, अच्छे आचरण वाला, तो ये भी विशेषण है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ नंबर दो, छत्र छाया। आंधी गरजे से क्या तात्पर्य है? नंबर एक, प्रसन्नता। नंबर दो, खुशकिस्मत। नंबर तीन, मुसीबतें। और चौथा है वरद छत्र छाया। तो इसका सही उत्तर है मुसीबतें, यानी तीसरा विकल्प मुसीबतें। छोटे पौधे कैसा जीवन बिता रहे हैं? सुंदर और सुशील। नंबर दो कठिन, नंबर तीन सुखी और नंबर चार खतरों से पूर्ण। तो इसका सही उत्तर है बिल्कुल ठीक, नंबर तीन सुखी। बरगद के पेड़ की क्या विशेषता होती है? अभी आपने फोटो में देखा था, वो बहुत छोटा होता है, सदा पवित्रहीन होता है, बहुत विशाल होता है या बहुत कठोर होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बरगद का वृक्ष बहुत विशाल होता है। हमने ऐसे कई काव्यांश आपके लिए इस पीपीटी में संजो कर रखे हैं। इसके अलावा भी आप अपनी व्याकरण की बुक से बहुत सारे पद्यांश, बहुत सारी कविताएं आप पढ़ सकते हैं और पढ़ें तथा उनके संबंधित प्रश्नों के उत्तर देकर अपठित काव्यांश का अभ्यास करें। क्यों? क्योंकि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात से सिल पर परत निशान। यानी बार बार अभ्यास करने से जड़ बुद्धि भी बुद्धिमान हो जाता है। चलिए अब हम देखते हैं अपना अगला काव्यांश। ऐसा है आवेश देश में जिसका पार नहीं, देखा माता का ऐसा रक्तिम श्रृंगार नहीं। कंठ कंठ में गान उमड़ते माँ के वंदन के, कंठ कंठ में गान उमड़ते माँ के अर्चन के, शीश शीश में भाव उमड़ते माँ पर अर्पण के, प्राण प्राण में भाव उमड़ते शोणित तर्पण के। शोणित यानी रक्त।
जीवन की धारा में देखी ऐसी धार नहीं, सत्य अहिंसा का व्रत अपना कोई पाप नहीं। विश्व मैत्री का व्रत भी कोई अभिशाप नहीं, यही सत्य है, सदा असत की टिकती चाप नहीं। सावधान हिंसक प्रतिहिंसा की कोई माप नहीं, कोई भी प्रस्ताव पराजय का स्वीकार नहीं, ऐसा है आवेश देश में जिसका पार नहीं। एक बार पुनः हम इस काव्यांश को पढ़ेंगे। ऐसा है आवेश देश में जिसका पार नहीं, देखा माता का ऐसा रक्तिम श्रृंगार नहीं। कंठ कंठ में गान उमड़ते माँ के वंदन के, कंठ कंठ में गान उमड़ते माँ के अर्चन के, शीश शीश में भाव उमड़ते माँ पर तर्पण के, प्राण प्राण में भाव उमड़ते शोणित तर्पण के। जीवन की धारा में देखी ऐसी धार नहीं, सत्य अहिंसा का व्रत अपनाना कोई पाप नहीं, विश्व मैत्री का व्रत भी कोई अभिशाप नहीं। यही सत्य है, सदा असत की टिकती चाप नहीं, सावधान हिंसक प्रतिहिंसा की कोई माप नहीं, कोई भी प्रस्ताव पराजय का स्वीकार नहीं, ऐसा है आवेश देश में जिसका कोई पार नहीं। उपरोक्त पद्यांश में किसके आवेश का उल्लेख हुआ है? माता के, देश के, शत्रु के या इनमें से कोई नहीं? इसका सही उत्तर है देश के। कवि के मतानुसार असत्य है स्थायी, व्रत, अभिशाप या अस्थायी। इसका अर्थ है, इसका उत्तर है अभिशाप। रक्तिम श्रृंगार का क्या अर्थ है? रक्तिम श्रृंगार का अर्थ है नंबर एक, वीर सपूतों का रक्त बलिदान करना। नंबर दो, रक्त बहाना। नंबर तीन, शत्रु का खून बहाना। नंबर चार, उपरोक्त में से कोई नहीं। ध्यान से पढ़िए और समझने का प्रयास कीजिए। इसका उत्तर है वीर सपूतों का रक्त बलिदान करना। शोणित तर्पण का अर्थ खून बहाकर आक्रमणकारी के पितरों का श्राद्ध करना।
शत्रु का शोषण करना, दुखी होकर श्राद्ध करना या वीर सपूतों का रक्त बलिदान करना। इसका उत्तर है खून बहाकर आक्रमणकारी के पितरों का श्राद्ध करना। पद्यांश में माता का प्रतीक है देवी की, विश्व मैत्री की, सत्य अहिंसा की और राष्ट्र यानी देश। माता का, माता किसकी प्रतीक है? राष्ट्र की, यानी अपने देश की। चलिए अगली कविता। रेशम जैसी हंसती खिलती नभ से आई एक किरण, फूल फूल को मीठी मीठी खुशियाँ लाई एक किरण। पड़ी ओस की कुछ बूंदें झिलमिल झिलमिल पत्तों पर, उनमें जाकर दिया जलाकर जो मुस्काई एक किरण। लाल लाल था लीसा सूरज उठकर आया पूरब में, फिर सोने के तारों जैसी नभ में छाई एक किरण। बहुत ही सुंदर प्राकृतिक दृश्य का वर्णन है। एक बार पुनः इस काव्यांश को पढ़ते हैं। रेशम जैसी हंसती खिलती नभ से आई एक किरण, फूल फूल को मीठी मीठी खुशियाँ लाई एक किरण। पड़ी ओस की कुछ बूंदें झिलमिल झिलमिल पत्तों पर, उनमें जाकर दिया जलाकर जो मुस्काई एक किरण। लाल लाल था लीसा सूरज उठकर आया पूरब में, फिर सोने के तारों जैसी नभ में छाई एक किरण। प्रश्न देखिए, कवि ने किरण के लिए किन किन विशेषणों का प्रयोग किया है? नंबर एक रेशम जैसी, नंबर दो हंसती खिलती, नंबर तीन सोने के तारों जैसी, नंबर चार उपयुक्त सभी। इसका उत्तर है उपयुक्त सभी। किरण फूलों के लिए क्या खुशियां लेकर आई है? सुंदरता, सुगंध, मीठी मीठी खुशियां या विभिन्न रंग। सुंदरता, सुगंध, मीठी मीठी खुशियां या विभिन्न रंग। इसका सही उत्तर है मीठी मीठी सुगंध। ओस की बूंदों ने पत्तों पर क्या किया? उन्हें चमका दिया, उन पर एक दिया सा जला दिया, उन्हें नहला दिया या उन्हें चमका दिया। इसका सही उत्तर है उन्हें चमका दिया। सूरज की विशेषता, वह गोल गोल है, वह गोल गोल तथा लाल लाल है, वह लाल लाल थाली जैसा है या वह लाल लाल गेंद जैसा है। तो इसका सही उत्तर है कि वो लाल लाल थाली जैसा है। अगला काव्यांश देखिए। जग जीवन में जो चिर महान, सौंदर्यपूर्ण और सत्यप्राण, मैं उसका प्रेमी बनूं नाथ, जिससे मानव हित हो समान, जिससे जीवन में मिले शक्ति, छूटे भय संशय अंधभक्ति, मैं वह प्रकाश बन सकूं हे नाथ, मिल जावे जिसमें अखिल व्यक्ति। कवि ने चिर महान किसे कहा है? कवि ने चिर महान किसे कहा है? मानव को, ईश्वर को, जो सत्य और सुंदर से पूर्ण संपूर्ण हो, या शक्ति को? ईश्वर को। कवि कैसा प्रकाश बनना चाहता है? जिसका सब तरफ उजाला हो जाए, अज्ञान का अंधकार दूर हो जाए, जो जीने की शक्ति देता है, जिसमें मनुष्य सभी भेदभाव भुलाकर एक हो जाते हैं। कवि कैसा प्रकाश बनना चाहता है? जिससे सब तरफ उजाला हो जाए, अज्ञान का अंधकार दूर हो जाए, जो जीने की शक्ति देता है, जिसमें मनुष्य सभी भेदभाव भुलाकर एक हो जाते हैं। इसका उत्तर है जिसमें मनुष्य सभी भेदभाव भुलाकर एक हो जाते हैं। कवि ने अखिल व्यक्ति का प्रयोग क्यों किया है? कवि समस्त विश्व के व्यक्तियों की बात करना चाहता है। कवि अमीर लोगों की बात करना चाहता है। कवि भारत के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाहता है, या कवि ब्रह्मज्ञानी बनना चाहता है। इसका उत्तर कवि समस्त विश्व के व्यक्तियों की बात करना चाहता है। कवि ने कविता की पंक्तियों के अंत में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग क्यों किया है? कविता को तुकांत बताने के लिए अपनी इच्छा प्रकट कर रहा है, इससे कविता का सौंदर्य बढ़ता है, या पूर्ण विराम की लीक से हटने के लिए। कवि ने कविता की पंक्तियों के अंत में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग क्यों किया है?
इसमें कवि अपनी इच्छा प्रकट कर रहा है। कविता का मूल भाव क्या है? कल्याण, अमरदान की प्राप्ति, विश्व परिवार की भावना या सत्य की प्राप्ति। कविता का मूल भाव कल्याण। तो आज हमने बहुत सारे उदाहरणों के माध्यम से काव्यांश के प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास किया है और आप इस अभ्यास को जारी रखें। शुभ दिवस। धन्यवाद।